नमस्कार, news world india देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विधानमंडल के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन अनुपूरक बजट पर चर्चा के दौरान विपक्ष के नेताओं के सवालों का जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि उत्तर प्रदेश आज निवेश का सर्वश्रेष्ठ गंतव्य बनने की ओर अग्रसर हो रहा है। ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन के अनुरूप प्रदेश को विकसित करने के लिए बजट की जरूरत थी। पीएम मोदी ने देश की अर्थव्यवस्था को पांच ट्रिलियन डॉलर की बनाने का लक्ष्य रखा है और इस लक्ष्य में यूपी अपना बड़ा योगदान दे सकता है। प्रदेश आज तेजी से आगे बढ़ रहा है। प्रदेश डाटा सेंटर का नया हब बन रहा है और विकास को रफ्तार देने के लिए अनुपूरक बजट लाने का निर्णय लिया गया है। इस दौरान उन्होंने प्रदेश के विकास के लिए किए गए कार्य का भी जिक्र किया है। इसके पहले मंगलवार को सदन की कार्रवाई शुरू होने के कुछ ही देर में हंगामा होने लगा और हालांकि कुछ देर तक स्थगन के बाद ही फिर से कार्रवाई शुरू हुई। आपको बता दें कि अनुपूरक बजट पर चर्चा हुई। इस दौरान सत्ता पक्ष और विपक्ष के एक दूसरे पर जमकर आरोप लगाए हैं। विपक्ष के एक विधायक ने कहा है कि सरकार सिर्फ घोषणाएं करती है, अनुपूरक बजट में भी यही किया गया है, जबकि सच ये है कि पिछला बजट अभी तक खर्च ही नहीं हो सका है। उन्होंने तंज कसते हुए कहा है कि सिर्फ घोषणाएं करने से प्रदेश का विकास नहीं हो सकता। और इसी खबर पर हमारे साथ यूपी से ब्यूरो हेड दानिश वारसी लगातार बने हुए हैं। दानिश वारसी, मुख्यमंत्री योगी ने चर्चा में जवाब दिया है, क्या है मामला?
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में टू पॉइंट ज़ीरो की दोबारा सरकार जब योगी आदित्यनाथ यानी भाजपा की जब बनी तो उसमें कई वादे भी थे जिनको पूरा करने पूरा करना भी उनके लिए जरूरी भी था। और इधर उपचुनाव का दूसरा दिन है यानी मतदान कल हो चुका है और सत्र में जो उन्होंने आज बजट अनुपूरक का पेश किया है उसमें उन्होंने ख्याल जो रखा है, लेकिन अभी भी उत्तर प्रदेश में रोजगार के मामले पर थोड़ी गंभीरता कम दिखाई गई है। जिस तरीके से सपा विधायक ने जो आरोप लगाया है कि बोलने से और करने से दोनों में अंतर होता है और अभी तक कोई विकास रोजगार को लेकर के नहीं किया गया है। जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के विधायक ने जो आरोप लगाया है, ये आरोप में कुछ प्रतिशत सच्चाई भी दिख रही है, क्योंकि बेरोजगारी एक ऐसी समस्या है जिसका पालन करना और उसको दूर करना ये सभी सरकार के मुख्य एजेंडे और मुख्य बिंदु में होता है। लेकिन जैसे कि उत्तर प्रदेश में अब मैं कह सकता हूँ कि अभी तक जो जिस तरीके से धरने प्रदर्शन लोगों के चल रहे थे, चाहे बिजली विभाग के हो, चाहे वह कर्मचारियों के हो, प्राइवेटाइजेशन के लेके, अब जो बेरोजगारी पर मामला उठा हुआ है, वो सपा विधायक ने जो एक तंज मारा है और फिर सवाल खड़ा किया है सत्र में कि जुमलों की सरकार बन गई है, उस पर कार्रवाई नहीं की जा रही। और सबसे बड़ी चीज उन्होंने बताया है कि क्या बोलने और करने में अंतर रहेगा, क्या क्या वो जमीनी स्तर पर दिखेगा। लेकिन जो योगी आदित्यनाथ ने एक बात अभी कही है बजट में, तो उस बजट में दो पॉइंट उनके ऐसे हैं जो कहीं हद तक लग रहा है कि थोड़ा सही भी है। एक तो ये कि उत्तर प्रदेश को दंगा मुक्त बनाने की उन्होंने बात की है और दंगा मुक्त उन्होंने कहा कि दंगा मुक्त उत्तर प्रदेश हो सकता है और करके भी दिखाया। तो मुझे लगता है कि अस्सी परसेंट इनकी ये बात सही है। लेकिन जो दूसरी तरफ कानून व्यवस्था में जो दुरुपयोग हो रहा है उत्तर प्रदेश में, चाहे वो मतदान को लेकर के हो, चाहे वो फर्जी मुकदमे के, जिस तरीके से वीडियो लगातार आ रहा है, उससे लग रहा है कि पुलिस को पूरे पावर देने का कहीं फायदा है तो कहीं नुकसान भी देखने को मिल रहा है।
जी
दूसरा, उन्होंने योगी आदित्यनाथ ने ये भी कहा है कि उत्तर प्रदेश के अंदर अब जो है माफिया राज खत्म हो गया है। हाँ, ये बात भी सही है, अस्सी परसेंट खत्म भी हो चुका है। लेकिन जो बेरोजगारी पर समाजवादी पार्टी ने सवाल उठाया है विकास को लेकर, तो उन विकासों को लेकर के उनका जो एक सवाल है वो सवाल मुख्यमंत्री से सीधा है और बल्कि उनकी सरकार से है। उनकी सरकार से सवाल है कि क्या रोजगार को उन्होंने कोई बजट दिया है, क्या महंगाई पर कोई लगाम लगाई गई है, क्या विद्युत विभाग में दिल्ली की तर्ज पर कोई छूट की निःशुल्क सुविधा दी गई है, क्या महिलाओं को भी कोई कोई आरक्षण मिलेगा।
जी
इन सब बातों को लेकर जिस तरीके से सपा ने सीधे सवाल किया है मुख्यमंत्री से, तो उसके जवाब में योगी आदित्यनाथ ने केवल यही कहा है कि दंगा मुक्त हो गया प्रदेश, माफियाओं पर नकेल कस गई, भ्रष्टाचारियों पर नकेल कसी, अवैध कब्जे हटाए गए। लेकिन अवैध कब्जों में अभी भी कई ऐसे मामले देखे गए हैं जहां पर कुछ अधिकारी अपने आप को हीरोपंती के चक्कर में केवल हाईलाइट होने के लिए कुछ एक जगह जनपद में कार्रवाई कर देते हैं और बाकी जगहों पर वो कार्रवाई नहीं करते हैं, चाहे वो अखबारों में छपे, चाहे वो आपके टेलीकास्ट हो या ट्विटर सोशल साइट पे हो। और मुख्यमंत्री ने एक बात ये भी कही कि पैंतालीस लाख लोगों को मकान मिला है, यानी प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिला है। इसमें कहीं ना कहीं पूरी तरीके से सच्चाई है कि आवास योजना में जो गरीब करके लोग थे, जिनके पास छत नहीं थी, उनको छत मिला है और ये आवास के वो पात्रता की श्रेणी में जो आते थे।
जी
लेकिन जैसे कि बताया जाता है कि रोटी, कपड़ा और मकान, मकान दे दिया है, लेकिन रोटी के बारे में भी सोचना पड़ेगा सरकार को, यानी रोजगार के बारे में। समाजवादी पार्टी के विधायक ने सवाल उठाया, वो सवाल जायज है, लेकिन मुख्यमंत्री की एक बात भी कहीं ना कहीं सही है कि आवास के मामले में उत्तर प्रदेश नंबर वन पर है। जी
जी जी दानिश, इसमें ये भी बताया गया है कि विकास को रफ्तार देने के लिए अनुपूरक बजट लाने का जो निर्णय लिया गया है, इसमें क्या क्या निर्णय हो सकते हैं कि विकास की ओर रफ्तार जो है वो ज्यादा तेजी से बढ़े?
देखिए, जैसे कि कुछ बजट में जैसे कि मैं बताया प्रयास किया, जैसे प्राइवेटाइजेशन की बात हुई थी पिछले बार में, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को बढ़ाने की बात की गई थी, इस बजट में भी ऐसे ही पता नहीं बखान किए गए हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो अहम मुद्दा है वो उत्तर प्रदेश के अंदर है किसानों का। तो किसानों के लिए उन्होंने क्या सोचा है। दूसरा जो है यहाँ पर एजुकेशन के भी बहुत सारे मुद्दे हैं, जैसे प्राइवेट महंगे महंगे स्कूलों में पढ़ाई हो रही है, उनके लेकर के भी सोचना पड़ेगा। नई शिक्षा नीति जो दो हज़ार इक्कीस में बनी थी, उसके तहत अभी तक प्राइवेट की जो फीस है, वृद्धि मार है, वो अभी अभिभावकों को, बच्चों को झेलनी पड़ रही है। इस पर भी सरकार को सोचना पड़ेगा, क्योंकि टू पॉइंट जीरो की सरकार का पहला मुद्दा यही है कि भ्रष्टाचार से मुक्त सरकार है, तो भ्रष्टाचार में ये भी आ रहा है। और दूसरा, जो पैंतालीस लाख लोगों को आवास मिले हैं, इन आवास के साथ साथ जो मकान की सुविधा दी गई उसके साथ रोटी के बारे में भी सोचना पड़ेगा कि यूपी के लोगों में जो लोग पढ़े लिखे लोग जो बेरोजगार बैठे हैं, अक्सर देखने में ये आ रहा है कि दो हज़ार चौदह के बाद से लगातार चाहे वो ठेले वाला हो चाहे वो कैंटीन वाला हो, सभी लोग अपने चाय से लेकर होटलों का नाम भी ग्रेजुएट वाला, एम बी ए वाला लगाकर तंग कर रहे हैं। तो यूपी सरकार को सोचने वाली बात है कि चाहे वो यूपी की बात की जाए या भारत की बात की जाए, अक्सर देखने को मिलता है कि पढ़े लिखे लोग अभी भी बेरोजगार हैं, जिसको समाजवादी पार्टी ने एक एजेंडे के रूप में लिया है और इसके प्रदर्शन भी इससे पहले हुए हैं, चाहे कांग्रेस ने किए हों चाहे वो सपा ने किए हों, महंगाई एक मुद्दा प्रदर्शन है। तो सूबे के अंदर जिस तरीके से क्राइम को कंट्रोल किया करने के प्रयास किया जा रहा है, जिस तरीके से लोगों को आवाज देने का प्रयास किया जा रहा है, माफियाओं पर नकेल कसने का प्रयास किया जा रहा है, भू माफियाओं पर कार्रवाई करनी जा रही है, उसी तरीके से जनपद में हीरोपंती के लिए जो अधिकारी हैं उनको चिन्हित किया जाए और जहां जहां पर अभी भी अवैध कब्जे उनको हटवाने का पूरा प्रयास किया जाए, चाहे वो प्राइवेट का हो चाहे वो गवर्नमेंट का हो। दूसरा, रोजगार पर भी उनको इसी तरीके से फोकस करना पड़ेगा। जिस दिन रोजगार पर ही फोकस कर देंगे उस दिन विपक्ष के पास जो मुख्य एजेंडा है वो भी खत्म हो जाएगा। जी
जी जी दानिश, इस दौरान ही जैसे बताया जा रहा है कि इस दौरान सत्ता पक्ष और विपक्ष ने एक दूसरे पर जमकर आरोप भी लगाए हैं, और ऐसे कौन से आरोप एक दूसरे पर लगाए गए हैं उसके बारे में भी अपडेट दे दीजिए।
देखिए, अभी जो जानकारी मिल रही थी, जैसा कि कल अखिलेश सदन का सत्र शुरू होना था तो अखिलेश यादव ने पत्र लिख के बाकायदा विधानसभा को भेजा भी था कि जानबूझ के सत्र को रखा गया और बुलाया गया, जबकि आज मतदान होना है और मैं डिम्पल यादव मेरी ही पार्टी की प्रत्याशी है, मैं खुद वहां मौजूद रहूंगा, मुझे भी मतदान करना है क्योंकि मेरा गृह जनपद है। तो अखिलेश यादव वहां पर नहीं पहुंच पाए थे और आज भी अखिलेश यादव शायद नहीं पहुंच पाए हैं। पार्टी के कुछ एम एल ए पहुंचे हैं जिन्होंने सरकार पर निशाना चुनाव को लेकर भी साधा है, धांधली, गुंडागर्दी, वोट वोट को लेकर के, दूसरा बेरोजगारी को लेकर के। सरकार ने उसके पलट में केवल ये बताने का प्रयास किया है कि प्रधानमंत्री के उपलक्ष्य में उत्तर प्रदेश में हमने बहुत सारे काम कराए हैं, जिनमें सबसे बड़ा मुद्दा जो है वो प्रधानमंत्री आवास योजना का उत्तर प्रदेश के अंदर पहला मुद्दा रखा गया। लेकिन सपा वालों ने जो आरोप लगाया वो आरोप में कितनी सच्चाई है ये दिख भी रहा है।
जी
और दूसरा, अभी अखिलेश यादव पहुंचे नहीं हैं, सूत्रों से भी ये भी जानकारी मिल रही है कि शायद एक चाचा के एक होने से अखिलेश यादव अपने चाचा को विधानसभा नेता प्रतिपक्ष चुनने के लिए तैयार हो सकते हैं। तब जाकर के विधानसभा में ये बात तय होगी कि खुद नेता प्रतिपक्ष क्या सवाल करते हैं और विपक्ष के तौर पर समाजवादी पार्टी है वो अब कितने मुद्दों को लेकर के विधानसभा में हंगामा करेंगी।
जी दानिश, इसमें एक और बात सामने आई है कि जो विपक्ष के एक विधायक हैं उन्होंने साफ तौर पर यह भी आरोप लगाया है कि पिछला बजट अभी तक खर्च ही नहीं हो सका है।
नहीं देखिए, जैसे सड़कों पर अभी भी सरकार घिरी हुई है, तीन तीन बार डेटें दी गई हैं और उत्तर प्रदेश में गड्ढा मुक्त यूपी नहीं हो पाया तो वो बजट गया कहाँ। दूसरा, जो सफाई अभियान पे उन्होंने बात कही थी कि सफाई अभियान पे चल रहा था कूड़ा के बारे में, उस पर भी बजट नहीं खर्चा किया गया। तो ये सोचने वाली बात थी। उन्होंने जो मुद्दा उठाया है इस मुद्दे को लेकर के भी कि करोड़ों रुपए खर्चा करने किए जा रहे हैं, जहां खर्चा हो रहे हैं वहां करप्शन हो रहा है और जहां पैसे को बजट लेके प्रस्ताव पास किए गए वहां पर खर्चा ही नहीं हुए। ये भी सही बात है क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर अभी भी सड़कें बदहाल हैं। अगर खर्चा ही नहीं करेंगे तो कैसे निर्माण होगा, कैसे गड्ढे मुक्त सड़कें होंगी। और केवल सड़कें ही नहीं है, विद्युत विभाग की बात की जाए तो अभी बिजली विभाग में कुछ स्थिति सुधार में नहीं हो पाया है। अगर ट्रैफिक की बात की जाए, ट्रेवल्स की, तो अभी भी बसों में जो नई बसें आनी थी वो भी नहीं आ पाई हैं। कई चीजों को लेकर के इनको सोचना पड़ेगा। विपक्ष ने जो मुद्दा बनाया है ये सही है। अभी भी प्रस्ताव पर मोहर केवल लग गए, वो मोहर उनके विधानसभा में अटकी पड़ी है। वो फाइल आखिर है कहाँ पर और प्रस्ताव जो पास हुए हैं उन पर अमल कब लाया जाएगा, ये भी सोचने वाली बात है। विपक्ष ने इसीलिए सवाल उठाया है।
बिल्कुल दानिश, आप हमारे साथ बने रहिए, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे। तो विपक्ष के एक विधायक ने कहा है कि सरकार सिर्फ घोषणाएं करती है, अनुपूरक बजट में भी यही किया गया है, जबकि सच ये है कि पिछला बजट जो है वो अभी तक खर्च ही नहीं हो सका। उन्होंने तंज कसते हुए ये भी कह दिया है कि सिर्फ घोषणाएं करने से प्रदेश का विकास नहीं हो सकता है। ज्ञानवापी मामले में बयान देने वाले सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव और इसके साथ ही ओवैसी, शहर काजी और मौलवी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाने वाले वाद पर मंगलवार को सुनवाई टल गई है। एक अधिवक्ता ने निधन के कारण कोर्ट ने सुनवाई की अगली तारीख बारह दिसंबर की नियत से कर दी है और इसके अलावा मामले में चौक थाने में ही रिपोर्ट आ गई है जिसमें लिखा गया है कि कोई मुकदमा दर्ज नहीं है। अपर मुख्य न्यायालय और मजिस्ट्रेट पंचम एम पी और एम एल ए कोर्ट में मंगलवार यानी बता दें आपको कि सुनवाई होनी थी और कोर्ट ने वाद को सुनवाई योग्य माना था और इसी को लेकर चौक थाने से रिपोर्ट तलब की गई थी और ये वाद वरिष्ठ अधिवक्ता हरिशंकर पांडे की तरफ से दाखिल किया गया है। और लगातार हमारे साथ दानिश वारसी जुड़े हुए। दानिश, पूरा मामला विस्तार से बताइएगा।
ज्ञानवापी के देखिए मामला है कि जब से न्यायालय में इस मामले को रखा गया था कि हिंदू पक्ष ने ये बात कही थी कि यहाँ पर शिवलिंग को मतलब शिवलिंग पाया गया है और मुस्लिम पक्ष अपनी तंकीद कर रहा था। इसलिए अभी सुनवाई चल रही है और अखिलेश यादव और ओवैसी ने ये बात बताने का प्रयास की थी कि एक एक मस्जिद को टारगेट किया जा रहा है। उसी पर हरिशंकर पांडे जो अधिवक्ता हैं उन्होंने एक वाद दाखिल किया था जिसमें चौक थाने में अखिलेश यादव और वो असदुद्दीन ओवैसी सांसद दो मौलाना समेत लोगों पर मुकदमा दर्ज हुआ था। उस मुकदमे में आज सुनवाई होनी थी जिसकी सुनवाई इस बात पर टल गई है क्योंकि हरिशंकर शायद मौके पर अधिवक्ता पहुंच नहीं पाए हैं, उन्हीं की तरफ से ये सुनवाई टाली गई है। और मजेदार बात इसमें ये है कि चौक थाने से जब रिपोर्ट तलब की गई है कोर्ट द्वारा तो उसमें ये बताया गया है कि यहाँ पर तो ऐसा कोई मुकदमा ही नहीं दर्ज है। तो जब मुकदमा ही नहीं दर्ज है तो किस बात की सुनवाई हो रही है और फिर मजिस्ट्रेट के कौन सा ऑर्डर पे फिर कार्रवाई चल रही है, ये भी एक सोचने वाली बात है। क्या चौक थाने में केवल हवा हवाई में काम चल रहा है और हरिशंकर पांडे अगर अधिवक्ता ने वाद दर्ज कराया है तो उस वाद का मामला चौक थाने में फिर इनकार क्यों किया जा रहा है? और इसकी सुनवाई अभी फिलहाल टली है, जब अगली सुनवाई होगी तो कोर्ट को इस बात के भी संज्ञान लेना पड़ेगा जब बात दर्ज नहीं है तो किस बात पे फिर उनको पेशी के लिए बुलाया जाएगा या उनके लिए किस बात के लिए ट्रायल पे वो काम करेंगे? क्योंकि एम पी एम एल ए court में जिस तरीके से अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट ने जो ऑर्डर किया है, उस ऑर्डर पे जब भी काम हो सकता है जब एफ आई आर कॉपी इनको मिलेगी।
जी
लेकिन चौक थाने से जो रिपोर्ट आई है कि उस पर बताया गया कि अब तक एफ I R ही दर्ज नहीं है, ये सोचने वाली बात है।
जी
जी
जी दानिश, इसको लेकर, इस पूरे मामले को लेकर राजनीति कितनी गर्माती हुई नजर आ रही है?
नहीं, देखिए इसमें अभी तो चूंकि न्यायालय में जाने के बाद कहीं ना कहीं राजनीतिक मुद्दा थोड़ा ठंडा पड़ जाता है, लेकिन अखिलेश यादव और सांसद असदुद्दीन ओवैसी अपने देखिए बयान जब भी वो देते हैं तो सत्ता पक्ष के लिए मुझे लगता है एक, एक उनको लिए एक मुद्दा बन जाता है, और जो वो कुछ भी बोलेंगे चाहे वो जायज हो या नाजायज हो, सत्ता पक्ष के लिए तो एक मुद्दा ही है।
जी बिल्कुल।
अधिवक्ता, हालांकि ये भले ही हरिशंकर पांडे किसी अधिवक्ता की तरफ से ये बात दर्ज कराया गया हो, लेकिन इस इसमें जो फैसला करना है वो न्यायालय को करना है, और ये कितना विवादित बयान था, इसमें कौन सी बातें विवादित है ये तो एफ I R copy में पता चलेगा। लेकिन चौक थाने से इस बात से इनकार कर दिया गया है कि अभी तक वाद दर्ज नहीं है। जब वाद दर्ज होगा तो उसी आधार पर ही पता चलेगा किन धाराओं में मुकदमा दर्ज है, बेस क्या है, तब उसी आधार पर, चार्जशीट के आधार पर अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट ने जो भी जजमेंट देना है वो देंगे।
जी
हालांकि राजनीति में एक फर्क ये पड़ेगा कि जो अखिलेश यादव है समाजवादी पार्टी के, उन पर अगर मुकदमा दर्ज होता है या दर्ज हो भी गया है तो ये सोचने वाली बात होगी कि समाजवादी पार्टी के वो मुखिया हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, अगर उन पर ही मुकदमा दर्ज होगा तो भाजपा इस चीज को कहीं ना कहीं संज्ञान लेगी कि ऐसा बयान देने पर मुकदमा दर्ज किया गया, न्यायालय इस पर काम कर रहा। सांसद असदुद्दीन ओवैसी जो मुस्लिमों को अपना हितैषी बताते हैं, अगर उन पर मुकदमा दर्ज होगा तो भी भाजपा को एक एजेंडा मिलेगा। लेकिन राजनीति इस बात पे गरमाएगी कि दोनों ही पार्टियां, यानी दोनों ही, चाहे अखिलेश यादव की बात की जाए, चाहे असदुद्दीन ओवैसी की बात की जाए और चाहे चाहे भाजपा की बात की जाए, दोनों जब दोनों पर एफ I R दर्ज होती है तो दोनों भी अपने बीच बचाव में कोई ऐसा बयान जरूर देंगे जिससे राजनीतिक मुद्दा बनेगा और मामला कहीं ना कहीं राजनीतिक माहौल में गरमाएगा जरूर।
जी बिल्कुल दानिश, आप हमारे साथ बने रहिए, आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे। छह दिसंबर को बाबरी विध्वंस की बरसी पर मथुरा में अलर्ट जारी किया गया है। अखिल भारत हिंदू महासभा के ऐलान किया है कि वे मंगलवार को शाही ईदगाह मस्जिद के ही भीतर हनुमान चालीसा पढ़ेंगे। महासभा ने कहा है कि चालीसा श्री कृष्ण जन्मभूमि के मूल गर्भगृह में ही पढ़ा जाएगा और सभा ने मथुरा चलो का नारा दिया और जिसके बाद जिले में अलर्ट है। इसके बाद पुलिस ने मस्जिद के रास्ते पर बैरिकेड्स लगा दिए हैं और गाड़ियों की चेकिंग की जा रही है। ईदगाह मस्जिद के पास रेल लाइन बंद कर दी गई है। सुबह शाही ईदगाह पर लड्डू गोपाल का जलाभिषेक करने आ रहे हिंदू महासभा के कार्यकर्ता सौरभ शर्मा को पुलिस ने हिरासत में भी ले लिया है। राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष दिनेश शर्मा ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें कहा गया है कि अगर उनको हनुमान चालीसा पढ़ने से रोका गया तो वो आत्मदाह कर लेंगे। सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजश्री चौधरी मथुरा पहुंच गई और नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रपोती और महासभा की अध्यक्ष राजश्री चौधरी सोलह नवंबर को वाराणसी गई थी। उन्होंने छह दिसंबर को श्री कृष्ण जन्मस्थली मथुरा चलो का नारा दिया था। शाही ईदगाह को असली भगवान श्री कृष्ण का जन्मस्थल बताते हुए हनुमान चालीसा का पाठ करने और लड्डू गोपाल का जल अभिषेक का ऐलान भी किया है। और इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए सभी हिंदूवादी नेताओं के मथुरा पहुंचने की अपील भी की थी। और इसको लेकर मथुरा के एस एस पी क्या कुछ कह रहे हैं वो भी हम आपको सुनवाते हैं।
जनपद मथुरा में प्रॉपर सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित कराई जा रही है और मल्टीपल सिक्योरिटी अरेंजमेंट हमारी है। हमने पूरे क्षेत्र को सुपर जोन्स, जोन्स और सेक्टर्स में डिवाइड करके सिविल पुलिस, पी ए सी, traffic और हमारे सादे वस्त्रों में हमारी अभिसूचक की जो टीम है लगातार इसमें काम कर रही है। हमारा उद्देश्य है कि धारा एक सौ चौवालीस लगी हुई है, ऐसे कोई भी कार्यक्रम नहीं होने दिए जाए जिनकी उससे अनुमति नहीं है। साथ ही साथ इसमें कई लोगों के तरफ से थी जो गड़बड़ी फैलाने का प्रयास करने कर रहे थे, तो उसमें से कई लोगों को हम लोगों ने नजरबंद रखा है।
और लगातार हमारे साथ दानिश वारसी बने हुए हैं। दानिश, छह दिसंबर को बाबरी विध्वंस की बरसी पर मथुरा में अलर्ट जारी किया गया है।
देखिए, मथुरा के साथ साथ यूपी में भी अलर्ट जारी हुआ है क्योंकि छह दिसंबर आज ही है। और दूसरा ये कि छह दिसंबर को मुस्लिम पक्षों के लोगों ने एक बरसी की याद में इनका एक दिन होता है और इसमें शहीदी दिवस मनाते हैं।
जी
लेकिन बवाल इस बात पे थोड़ा सा बढ़ने की आशंका इस बात पे जताई जा रही थी कि मथुरा में जो हिंदू संगठन के लोग हैं या विश्व हिंदू परिषद के लोग हैं, शौर्य दिवस के रूप में मनाने के प्रयास करने के प्रयास कर रहे थे, जिसमें मथुरा में हाई अलर्ट पर सिक्योरिटी और फोर्स तैनात कर दी गई है और धारा एक सौ चवालीस का वहां पर पालन कराया जा रहा है। जैसा कि कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है, कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया है। अभी भी क्राइम कंट्रोल करने के लिए पूरा प्रयास वहां के एस एस पी कर रहे हैं। और उसके साथ साथ यूपी में भी इस बात को लेकर अलर्ट जारी हो गया है कि छह दिसंबर यानी आज हो सकता है शायद कल तक भी इस बात की धारा एक सौ चौवालीस लगी रहे कि कोई न तो शौर्य दिवस मना पाएगा और ना ही किसी का शहीदी दिवस है। तो मुस्लिम पक्ष के लिए शहीदी दिवस है और हिंदू पक्ष के लिए शौर्य दिवस है, दोनों को लेकर के खींचातान है। और उत्तर प्रदेश में इसको लेकर हाई अलर्ट है और ये हमेशा छह दिसंबर जब भी आता है इस बात पे लेकर हाई अलर्ट होता है कि कहीं कोई वाद विवाद की स्थिति या किसी बात को लेकर के धार्मिक उन्माद ना फैला पैदा हो, उसको लेकर प्रशासन पहले से तैयारी करता है। लेकिन चूंकि पहले से ही हिंदू संगठन वहां पर विश्व हिंदू परिषद के लोग शौर्य दिवस मनाने का पूरा बंदोबस्त कर चुके थे, जिसको लेकर के पुलिस प्रशासन ने कार्रवाई शुरू की है। और इधर मुस्लिम पक्ष भी शहीदी दिवस मनाने के प्रयास में था, इसको लेकर के दोनों तरफ से कहीं ना कहीं अभी तक तो फिलहाल शांति व्यवस्था बनी हुई है। लेकिन ये शाम तक ही तय हो पाएगा कि क्राइम ऑफ कंट्रोल कितना कहाँ तक उत्तर प्रदेश में रहा, क्योंकि एक सौ चवालीस लागू होने के बाद चार लोग खड़े भी नहीं हो सकते। इसलिए धारा एक सौ चवालीस का पालन कितने तरीके से हो रहा है और कहाँ कहाँ पर फोर्सेज हैं, किन किन जनपदों में कितना शौर्य दिवस मनाया गया, किस किस तरीके से शहीदी दिवस है और कहाँ कहाँ पर शांति है, ये भी देखने वाली बात है। लेकिन उत्तर प्रदेश में अभी तक इस प्रकार की कोई घटना सामने भी नहीं आई।
जी दानिश, जिस तरह से बताया जा रहा है कि सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, पुलिस ने मस्जिद के रास्ते पर ही बैरिकेड्स भी लगा दिए गए हैं।
नहीं, देखिए, बैरिकेडिंग इस बात पे भी लगाई जा रही है कि मथुरा में भी अभी मामला चल रहा है। मथुरा में भी कहीं ना कहीं कुछ वाद विवाद चल रहा था मस्जिद की बंदी को लेकर के, लेकिन जो कि इसका सीधा अयोध्या से था। अयोध्या सुप्रीम कोर्ट के फैसले आने के बाद मुस्लिम पक्ष के लिए ये शहीदी दिवस था और हिंदू पक्ष के लिए शौर्य दिवस था। तो शौर्य दिवस मनाने पर भी रोक लगाने का पूरा प्रयास प्रशासन ने किया है और शहीदी दिवस मनाने पर भी है। तो इसीलिए किसी प्रकार की हस्तक्षेप न हो तो मस्जिद के आसपास इसे फोर्स तैनात की दी गई है कि कहीं आसपास में कोई धार्मिक उन्माद ना हो या कोई सांप्रदायिक तनाव ना हो या किसी प्रकार का कोई ऐसा हस्तक्षेप ना हो कि वहां पर कोई बवाल हो या कोई तीसरा आदमी वहां पर सांप्रदायिक तनाव ना बनाने पाए जिससे प्रशासन पर सवाल खड़े हों। इसको लेकर के प्रशासन ने तैयारियां की हुई हैं और मुझे लगता है कि हाई सिक्योरिटी प्रशासन ने कहीं ना कहीं जो जो दहशतगर्द लोग हैं जिनको माहौल को खराब करना चाहते हैं, उनमें कहीं ना कहीं इस बात की शंका पड़ गई है कि उत्तर प्रदेश में पुलिस व्यवस्था अपना काम कर रही है, इसलिए शायद उनके हौसले पस्त हुए हैं।
बिल्कुल दानिश, और ईदगाह मस्जिद के पास जो रेल लाइन बंद कर दी गई है, इससे लोगों को कितना परेशानी का सामना करना पड़ रहा है?
नहीं, देखिए, अभी चूंकि प्रशासन ने कानून व्यवस्था के तहत उस लाइन को बंद किया है तो मुझे लगता है कि वहाँ के जो मुस्लिम पक्ष के लोग हैं इसमें नाराजगी तो है, आक्रोश तो बढ़ रहा है, लेकिन इससे कहीं ना कहीं ये भी ये भी एक देखने को मिल रहा है कि जो हिंदू पक्ष के लोग हैं उनको भी कहीं ना कहीं पुलिस ने हिरासत में लिया है। ये भी एक सोचने वाली बात है। लेकिन रास्ते इसलिए बंद कर दिए गए हैं कि इस रास्ते से ना तो कोई सांप्रदायिक तनाव होने पाए और ना ही ना ही कोई तीसरा व्यक्ति किसी दूसरे धर्म का आकर के यहाँ पर कोई धार्मिक उन्माद करने पाए। इसलिए प्रशासन ने जो वहाँ पर काम किया है वो अपनी देख रेख में किया है, क्योंकि प्रशासन को अपने लॉ एंड ऑर्डर को बनाने के लिए अपना प्रयास करना है। तो जाहिर सी बात है कि आज का दिन कहीं ना कहीं आपसी तनाव का दिन जरूर रहेगा, लेकिन ऐसी अभी उत्तर प्रदेश में स्थिति उत्पन्न नहीं हो पाई है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में पुलिस कहीं ना कहीं एक्टिव है और देखना ये होगा कि अभी शाम तक कोई अपडेट आता है तो पता चलता है कि इसमें उत्तर प्रदेश में क्या वाकई में पूरे यूपी में शांति व्यवस्था बनी रही या कहीं कोई धार्मिक उन्माद में बवाल हुआ है।
जी दानिश, जिस तरह से सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजश्री चौधरी मथुरा पहुंच गई हैं, इसको लेकर वहां पर अभी क्या माहौल देखने को मिल रहा है?
ज्ञानवापी के बाद देखिए मथुरा में भी कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के द्वारा पैर पसारने का प्रयास किया जा रहा है और उसको धार्मिक मुद्दा बनाने का पूरी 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 कोशिश की जा रही है। जिस तरीके से वहां पर जो भारतीय जनता पार्टी के नेता पहुंच रहे हैं, इससे कहीं ना कहीं उनको ये उम्मीद है कि कहीं यहाँ से बेनिफिट मिलेगा आने वाले समय में और समाज समाजवादी पार्टी के और नेता भी लोग पहुंचने के लिए वो लोग कहीं ना कहीं पूरा प्रयास कर रहे होंगे कि शायद दूसरे नेता है उससे पहले हम पहुंच जाए, लेकिन प्रशासन ने अपना काम किया है। अब प्रशासन को ये भी देखना पड़ेगा कि वहाँ के जो भारतीय जनता पार्टी हो या, या किसी पार्टी के नेता लोग हो, देखिए नेता जब वहाँ पर पहुंचेंगे तो आम जनमानस में कहीं ना कहीं उबाल या आक्रोश भरने का पूरा प्रयास करेंगे। अगर वहाँ पर प्रशासन इन नेताओं को रोकने में कामयाब हो जाता है तो किसी प्रकार के धार्मिक उन्माद बढ़ने की आशंका नहीं रहेगी और मुझे लगता है कि पूरा दिन शांति से जैसे गुजर रहा था वैसे गुजर जाएगा। जी
बिल्कुल दानिश, जिस तरह से श्री कृष्ण जन्मस्थली मथुरा चलो का नारा भी दिया गया, उसमें कितने लोग शामिल बताए जा रहे हैं?
नहीं, देखिए मैंने बताया ना कि विश्व हिंदू परिषद की तरफ से ये आक्रोश भरने की पूरा प्रयास किया गया था और शौर्य दिवस को बनाने का प्रयास किया गया। जैसे कि कहा पहले भी ये नारे चल रहे थे कि काशी मथुरा की बारी है, तो उस तरीके से जब जो धार्मिक उन्माद करने का पूरा प्रयास इससे पहले भी किया जा चुका है, लेकिन ऐसी स्थिति नहीं उत्पन्न हुई क्योंकि आज छह दिसंबर शहीदी दिवस है, तो आज के दिन अगर शौर्य दिवस मनाया जाएगा या किसी प्रकार के कोई नारे लगेंगे तो उकसाने का पूरा प्रयास होगा। प्रशासन को इस बात को बखूबी पता है कि अगर नेताओं का वहाँ पर जमावड़ा लगा तो वो धार्मिक मुद्दा अपने राजनीतिक फायदे के लिए करेंगे और उत्तर प्रदेश की सरकार इस बात के लिए कटिबद्ध है कहीं कहीं भी किसी प्रकार का दंगा ना हो। लेकिन अभी प्रशासन पर तय है कि वहाँ के लोग कितनी छूट देते हैं या कितना संरक्षण देते हैं, क्योंकि देखिए अगर दंगे जब भी होंगे वो प्रशासन की ढील से ही होंगे, वहां पर संरक्षण से ही होंगे। अगर वहां पर प्रशासन एक्टिव रहेगा तो किसी प्रकार का कोई भी उन्माद न तो फैलेगा और न ही किसी प्रकार के बवाल होने की आशंका है। शहीदी दिवस हो या शौर्य दिवस, वो अगर अपने घरों में मनाएंगे तो किसी प्रकार का कोई भी उत्पन्न दंगे की स्थिति नहीं उत्पन्न होगी। जी
बिल्कुल दानिश, इस पूरे झमेले की अगर बात करें तो इससे आम जनता कितनी परेशान हो रही है, उनको कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है?
देखिए, दहशत कहीं से भी हो, किसी भी धर्म की हो, आम आदमी को सबसे ज्यादा परेशानी इस बात की होती है कि जो रोजमर्रा का आदमी है, जो मजदूरी वाला आदमी है, जो काम करने वाला आदमी है, रोज आने जाने वाला है, उसके लिए दिक्कतें इस बात की हो जाएंगी। प्रशासन कहीं ना कहीं वो कहते हैं ना कि बाकी लोगों के साथ उनको भी इसमें पिसना पड़ता है, इसमें कहीं ना कहीं उनके लिए भी दिक्कतें हैं। और साथ ही मैं कहता हूँ कि पूरे यूपी में कहीं ना कहीं दिक्कतें हैं, क्योंकि देखिए जब आग लगती है तो पूरी तरफ से सबको चपेट में लेती है, तो कहीं ना कहीं अगर धार्मिक मुद्दा या बात फैलेगा तो सबसे ज्यादा नुकसान तो उन रोज गरीब व्यापारियों या मैं कह सकता हूँ रोजमर्रा वाले उन लोगों को होगा जिनकी रोजी रोटी रोज रोज के काम से चलती है। तो इसको लेकर के आम आदमी तो कहीं ना कहीं परेशान होगा, चाहे वो ट्रैफिक की बात की जाए, डाइवर्जन की बात की जाए, चाहे वो किसी पर रोक लगाने की बात की जाए या चार लोगों को खड़े न होने की बात की, धारा एक सौ चवालीस की बात की जाए, कानून व्यवस्था की बात की जाए, सभी प्रकार से देखिए वहां पर एक ऐसा तनाव होगा और दहशत भी होगा। कुछ लोगों को तो घर से नहीं निकलने दिया गया होगा, या हो सकता है कुछ लोग घर से निकले ही ना हो इस मामले को लेकर, कहीं किसी मामले में वो चपेट में ना आ जाए। जी
बिल्कुल दानिश, क्या लग रहा है अब कि माहौल और ज्यादा बिगड़ सकता है इलाके का?
प्रशासन की अगर चूक हुई तो माहौल बिगड़ेगा, क्योंकि शौर्य दिवस को मनाने के बाद कहीं ना कहीं मुस्लिम पक्ष में एक आक्रोश उत्पन्न होगा, क्योंकि शहीदी दिवस उनके ऊपर है। और अगर प्रशासन इस बात पर लापरवाही दिखाएगा, चाहे पूरे यूपी की बात कर रहे हैं, पूरे यूपी में कहीं पर भी अगर प्रशासन की लापरवाही सामने आती है, संरक्षण अगर सत्ता का दिखाया जाता है या शौर्य दिवस पर खुली छूट की जाती है, कानून का पालन नहीं किया जाता है, तो नुकसान ज्यादा होगा। नुकसान जब ज्यादा होगा तो कहीं ना कहीं छूट मिलेगी तो बवाल बढ़ेगा। जब बवाल बढ़ जाएगा तो उसके बाद कंट्रोल करने में थोड़ी मुसीबतें आएंगी।
बिल्कुल बिल्कुल दानिश, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अहम जानकारी देने के लिए। तो छह दिसंबर को यानी कि आज बाबरी विध्वंस की बरसी पर मथुरा में अलर्ट जारी किया गया है। अखिल भारत हिंदू महासभा के ऐलान किया है कि वे मंगलवार को शाही ईदगाह मस्जिद के भीतर हनुमान चालीसा पढ़ेंगे और महासभा ने यह भी कह दिया है कि चालीसा श्री जन्मभूमि के मूल गर्भगृह में पढ़ा जाएगा। सभा ने मथुरा चलो का नारा भी दिया है, जिसके बाद जिले में अलर्ट है और इसके बाद पुलिस ने मस्जिद के रास्ते पर बैरिकेड्स लगा दिए हैं, गाड़ियों की चेकिंग की जा रही है और ईदगाह मस्जिद के पास रेल लाइन को भी बंद कर दिया गया है। सुबह शाही ईदगाह पर लड्डू गोपाल का जल अभिषेक करने आ रहे हिंदू महासभा के कार्यकर्ता सौरभ शर्मा को ही पुलिस ने हिरासत में लिया है और पुलिस जो है लगातार प्रशासन अलर्ट नजर आ रहा है। राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष दिनेश शर्मा ने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें कहा गया है कि अगर उनको हनुमान चालीसा पढ़ने से रोका गया तो वो आत्मदाह कर लेंगे। और सभा की राष्ट्रीय अध्यक्ष राजश्री चौधरी मथुरा पहुंच गई हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की परपोती हैं और इसके साथ ही महासभा की अध्यक्ष राजश्री चौधरी सोलह नवंबर को वाराणसी गई थी। उन्होंने छह दिसंबर को श्री कृष्ण जन्मस्थली मथुरा चलो का नारा दिया था। शाही ईदगाह को असली भगवान श्री जन्म को लेकर ही श्री कृष्ण का जन्म स्थल बताते हुए हनुमान चालीसा का पाठ करने और लड्डू गोपाल का जल अभिषेक का भी ऐलान कर दिया था। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए सभी हिंदूवादी नेताओं के मथुरा पहुंचने की अपील भी की थी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए news world india.